दोस्तों अम्रूत पोसक ततों से भरपूर होते हैं और स्वास्त के लिए फायदे मन माने जाते हैं खास कर भाग दोल भरे जिंगी में ये जरूरी पोसक ततों की पूर्ते का काम कर सकते हैं वैसे सभी फल गुनकारी होते हैं लेकिन इसमें हम खास तोर पर सरीर के लिए अम्रूत के फायदे की बात करेंगे यह असानी से मिल जाने वाल फल है और अम्रूत के गुन सरीर को स्वास्त रखने के साथ साथ कई बीमारियों सो बचाओ का काम भी कर सकते हैं इस वीडियो में हमारे साथ जानिये अम्रूत के स्वास्त लाब और विविन सारे रिक्स समस्याओं पर अम्रूत के फायदे इसके अलावर वीडियो में अम्रूत के स्वास्त लाब और गुन के साथ साथ अम्रूत से होने वाले नुकसान को भी जानेंगे तो चलिए वीडिय को शुरू करते हैं और एक एक करके सभी वेनिफिट्स को जान लेते हैं नमबर वन अमरूद हाई एनेरजी फूट है जिसमें भरपूर मातरा में विटामीन और मेल रल्स पाए जाते हैं ये तत्व हमारे सरीर के लिए बहुत जरूरी होते हैं नमबर टू अमरूद में पाए जाने वाला विटामीन बी नाइन शरीर की कोशिकाओ और डी एने को सुधारने का काम करता है नमबर टूरी अमरूद में मौजूद पोडेसियम और मेगनेसियम दिल और मानसफेसियों के दुरूस्त रखकर उन्हें कई विमारियों से बचाता है नमबर फोर अगर आप अपनी रोग परती रोधक छमता को बढ़ाना चाहते तो अमरूद का सेवन करना बहूत फाइदेमंद होगा नमबर फाइब अमरूद के नियमित सेवन से जर्दी जुकाम जैसी समस्याओं के होने का खत्रा कम हो जाता है नमबर फिक्स अमरूद में पाइजानल विडामिन ए और ए आँखो बालो और तबचा को पोसंद देता है नमबर सेवन अमरूद में मौझूद लाइकोपिन नामक, फाइटो, निउट्रेंट्स, शरीर को कैंसर और टूमर के खत्रे से बचाने में सायक होते है नमबर एट, अमरूद में बीटा कैरोटीन होता है जो शरीर को तवसा संबंद में वेरियू से पचाता है नमबर नइन, अमरूद का नियमित सेवन करने से कबज की समस्या में रात मिलती है 10. अमुरूद की पत्यों का सेवन मुँ के छालों को दूर करने में कारगर होता है 11. अमुरूद का रायता, चटनी, अचा, जूसर, सेख खाने का स्वाद बढ़ा देते है 12. अमुरूद मेटाबोलिजम को सही रखता है, जिससे सरीर में केलोस्ट्रोल का अस्तर नियंत्रद रहता है 13. कच्चे अमुरूद में पके अमुरूद की अपेक्चा, विटामिन C अधिक पा जाता है 14. अमुरूद में फाइबर की मात्रा बहुत अधिक होती है इसलिए या डाइबिटीज के मरीजों के लिए बहुत अच्छा होता है 15. नॉर्मल थारेड में भी डॉक्टर अमुरूद खाने की सला देते है 16. कैंसर से बचाओ में भी अमुरूद के लाप देखे जा सकते है इससे जुड़ एक सोद में जिक्र मिलता है कि अमुरूद प्रोश्टेट कैंसर के जोखिम को कम करने में मददगार हो सकता है 17. डाइबिटीज में अमुरूद के लाप देखे जा सकते है माना जाता है कि बीना छिलके वाला अमुरूद बलड सुकर को कम करने में मदद कर सकता है 18. मोटापा कम करने में अमुरूद फाइदेमंद हो सकता है इस विशे पर एक विशेश सोद चल रही है अम्रूत का सेवन हिर्दे के लिए फायदे मन्द साबित हो सकता है दरहसल इसमें पोडेस्यम की कुछ मात्रा पाई जाती है जो रक्त वही काओं को अराम पहुँचाने का काम कर सकती है जिससे रक्त चाप को नियंद्रित करने में मदद मिल सकती है वहीं इसमें फायवर पाये जाता है और फायवर खराब कोलेस्ट्रोल जो दिल की बिमारी का कारण बन सकता है उसे कम कर सकता है और कोलेस्ट्रोल की वज़़से होने वाले हिर्दे रुप के जोखिम को कम कर सकता है और लास्ट है नमबर 20 अम्रूत को एंटि प्लाग एजेंट के रुप में पहचान मिलिवी है यह प्लाग यानि कि दातों पर जमने वाली बेक्टेरिया यूक्त परत से दातों की सुरक्षा कर सकता है दोस्तों साथ ही इससे होने वाले कुछ नुकसान भी जान लेते हैं हलांकि अम्रूत के गंभीर साड इफेक्ट्स नहीं है लेकिन खाते वक्त थोली सावधानी बरतनी जरूरी है अम्रूद के नुकसान से बचने के लिए इनका सेवन संतूलित मात्रा में करें जैसा कि हमने इस वीडियो में बताये कि अम्रूद में फाइवर पाए जाता है और सरीर में फाइवर के अधिक मात्रा पेट में एठन और गेज की समस्या का कारण बन सकती है अगर किसी को किड्नी से जुड़ी कुछ स्वास सम्मंधि समस्या है तो डॉक्टर पोडेस्यम का सेवन ना करने की सलाह दे सकते हैं वहीं अम्रूद में अच्छी मात्रा में पाए जाता है इसलिए अम्रूद कि इस से अधीक मात्रा में लेने से पेट में गेज की समस्या हो सकती है अम्रूद गुन का आरी सस्त और असानी से मिलने वाला फ़ल है अम्रूद के अशदिये गुन और इसमें मोजूद पोसक्तत इसे खास मनाते है इसलिए आप अपनी डायट में अम्रूद को जरूर साम करें उमीद है कि या वीडियो आपके लिए लापकारी रहा होगा तो दोस्तों यह थे अमुरूत खाने के फाइदे और नुक्सान तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए आपना किमति समय देने के लिए धनिवाद और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करे और चैनल को भी सब्सक्राइब करे मैं आपके लिए ऐसा ही वीडियो लाता रहता हूँ जो की बहुत ही इंफर्मेटिव होती है तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई टे केर थैंक यू